नमस्कार, मैं Prachi Prajapati, Saraswati high school YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे समास। समास समास की परिभाषा है दो या दो से अधिक सार्थक शब्दों के मेल से बने नए शब्द को समास कहते हैं। समास के भेद, पहला है अव्ययीभाव समास, दूसरा तत्पुरुष समास, तीसरा कर्मधारय समास, चौथा द्वंद्व समास, पांचवा द्विगु समास, छठवां बहुव्रीहि समास। समास की ट्रिक देखेंगे, द्वंद्वी अब तक। द्वा मतलब द्वंद्व समास, द्वि मतलब द्विगु समास, आ मतलब अवयवी समास, बा से बहुव्रीहि, ता से तत्पुरुष और का से कर्मधारय समास। ये हमारे समास की ट्रिक है द्वंद्वी अब तक। इसी के द्वारा हम सारे समास पढ़ेंगे। तो देखेंगे अव्ययी भाव समास, जिन शब्दों के प्रारंभ में उपसर्ग लगा हो, जिन शब्दों के प्रारंभ में उपसर्ग लगा हो उसे हम अव्ययी भाव समास कहते हैं। जैसे यथा, आ, अनु, निर, प्रा, प्रति। उदाहरण देखेंगे यथा संभव, यथा धन संभव, इसका अर्थ होता है जैसा संभव हो, मतलब इसमें यथा हमारा उपसर्ग है। दूसरा है अनुरूप, अनुधन रूप, मतलब इसमें अनु हमारा उपसर्ग है तो रूप के योग्य। तीसरा है अजन्म, आ इसमें उपसर्ग हो गया तो आ धन जन्म का मतलब होता है जन्म से लेकर प्रतिदिन, प्रति धन दिन, इसमें प्रति हमारा उपसर्ग है प्रत्येक दिन। तत्पुरुष समास, समास को विग्रह करने पर कारक चिन्ह लोप हो जाता है उसे हम तत्पुरुष समास कहते हैं। समास को विग्रह करना और इस पर हमारा कारक चिन्ह का लोप होना। कारक चिन्ह हमारे होते हैं कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए। जैसे देखेंगे इसमें काके की के लिए मैं पेपर से, तो उदाहरण देखेंगे यश प्राप्त, यश को प्राप्त। देखो बच्चों यश को प्राप्त, इसमें को आया तो को हमारा तत्पुरुष समास है। मन चाहा, मन से चाहा, इसमें से हमारा तत्पुरुष समास है। तीसरा है राजपुत्र, राजा का पुत्र, मतलब का हमारा इसमें तत्पुरुष समास। जहाँ का के की आता है वो हमारे तत्पुरुष समास, ये हमारे कारक चिन्ह भी हैं। कारक चिन्ह से भी आप पहचान सकते हो कि ये तत्पुरुष समास है। तीसरा है कर्मधारय समास। तो कर्मधारय समास में क्या होता है कि जिस समास में प्रथम पद दूसरे पद की विशेषता बताता है, पहला पद दूसरे पद की विशेषता बताता है, उसे हम कर्मधारय कहते हैं। नोट देखेंगे इसका, दूसरे पद की तुलना, पहला पद दूसरे पद की तुलना, या फिर इसमें है जो आए या के समान आए, है जो या के समान जहाँ आता है वो हमारा कर्मधारय समास है। उदाहरण देखेंगे चरण कमल, चरण के कमल के समान चरण मतलब के समान के समान मतलब हमारा हो गया ये कर्मधारय समास। दूसरा है कमल नयन, कमल के समान नयन, इसमें भी के समान आया तो कर्मधारय है। महापुरुष, महान है जो पुरुष, इसमें है जो आ गया, है जो मतलब कर्मधारय समास। चौथा है अधमरा, आधा है जो मरा, है जो, इसमें भी है जो आ गया, मतलब ये हमारा कर्मधारय समास है। चौथा है द्वंद्व समास। द्वंद्व समास कहता है कि यदि दोनों पद के बीच में योजक चिन्ह, आप योजक चिन्ह तो जानते ही हैं, डैश मतलब योजक चिन्ह लगा हो और विग्रह करने पर और या एवं आए तो वहाँ पे हमारा द्वंद्व समास होता है। या तो योजक चिन्ह लगा हो या वहाँ पर और आए या या आए तो वो हमारा द्वंद्व समास होगा। उदाहरण देखेंगे, नदी नाले, तो इसमें योजक चिन्ह लगा है तो आप योजक चिन्ह से भी पहचान सकते हैं द्वंद्व समास को, या फिर उसमें लिखा है नदी और नाले, तो नदी और नाले, तो और हमारा द्वंद्व समास हुआ। ऐसे ही देखना उदाहरण, ऊंच नीच, तो ऊंच या नीच, इसमें भी योजक चिन्ह भी लगा है और या भी आया है, तो ये हमारा द्वंद्व समास हुआ। चौथा है छल कपट, छल और कपट, ये हमारा हो गया द्वंद्व समास। अगला समास है हमारा द्विगु समास। तो द्विगु समास कहता है जिस पद में प्रथम पद संख्यावाचक हो, जिस पद में प्रथम पद संख्यावाचक हो या समूह का पता चले, उसे हम द्विगु समास कहेंगे। या तो हमें प्रथम पद संख्यावाचक हो या उसमें समूह आए। समूह मतलब होता है जोड़ा या किसी चीज का समूह। जैसे दो पहर, दो पहरों का समूह, इसमें दो हमारी संख्या हो गई और समूह आया, मतलब ये हमारा द्विगु समास है। तीन तिरंगा, तीन रंगों का समूह, तो तीन इसमें हमारा क्या है, संख्यावाचक है और समूह मतलब द्विगु समास। अगला है नवरात्र, नौ रात्रियों का समूह, तो इसमें संख्या भी है और समूह भी है, इसलिए ये द्विगु समास है। त्रिकोण, तीन कोणों का समूह, मतलब संख्या और समूह, इसलिए यह हमारा द्विगु समास हुआ। अगला है छठवां बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास कहता है जिस समास में कोई भी पद प्रधान तो नहीं होता, अर्थात दोनों पद मिलकर तीसरे पद की ओर संकेत कर रहा है, तो उसे हम बहुव्रीहि समास कहेंगे। इसमें तीसरा पद किसी मतलब दो पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर हमें संकेत करते हैं। जैसे नोट में देख लेंगे, अक्सर कर नो, अक्सर कर तो होता है देवी देवताओं के नाम ज़्यादातर आते हैं, उससे हम पहचान लेते हैं कि ये हमारा बहुव्रीहि समास है। और आगे उदाहरण देखेंगे, घन श्याम, घन के समान श्याम है जो, तो मतलब कृष्ण भगवान की बात हो रही है यहाँ पे। दूसरा है लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, मतलब गणेश जी। तीसरा है गंगाधर, गंगा को धारण करने वाला शिव। दसानन, दस हैं आनन जिसके, अर्थात रावण। तो बहुव्रीहि समास भी समझ में आ गया होगा आप लोगों को।